जंगली जानवरों के हमलों से बचने के लिए आपको तेरा युक्तियां पता होनी चाहिए कई जंगली जानवर किसी व्यक्ति के लिए खतरनाक या घातक भी हो सकते हैं अगर आप आंकडों पर नजर डालें तो आपको डर लग सकता है शार्क के कारण प्रतिवर्ष केवल 6 मौते होती है उनकी बदनाम प्रतिष्ठा बहुत अतिरंजित है भेडिये प्रतिवर्ष 10 मौतों के लिए जिम्मेदार होते हैं शेर एक वर्ष में 22 लोगों को मार देते हैं अब तैयार हो जाओ हाथी प्यारे प्यारे विशालकाए यही कारण है कि हर साल 500 से अधिक लोग अपनी जान गवाते हैं इस दरावनी प्रतियोगिता में दरियाई घोडे उनकी बराबरी करते हैं मगर मच शार्क से भी अधिक खतरनाक होते हैं प्रतिवर्ष लगभग एक हजार मौते होती हैं लेकिन यहाँ चैंपियन साप है इस सरी स्रिप के दातों के कारण वन लक लोगों का अंध हो गया आपको किसी भी स्थिती के लिए तैयार करने के लिए हमने तेरा तरीके एकतर किये हैं जो ऐसी अपरिये मुठ भेड होने पर आपकी जान बचाएं वीडियो देखें, नोट्स बनाएं और अपनी भलाई के बारे में चिंता करने के लिए हमें धन्यवाद देना ना भूलें अच्छा हमको सिकारी आए अच्छी खबर यह है कि प्रित्वी पर मौजूद शार्क की 150 प्रजातियों में से केवल 20 प्रजातिया ही इंसानों पर हमला करती हैं उनमें से अधिकांच आपको भूजन के रूप में नहीं देखते हैं तो अगर कुछ स्वादिष्ट नहीं है तो आप क्या अच्छे हैं यह सब बुरी खबर के कारण है यदि कोई शार्क आपमें दिल्चस्पी लेती है तो उससे अलग होना कठिन होगा शार्क को आकरशित न करने के लिए रक्त या मूत्र को पानी में जाने से रोग़ें यदि आप आमने सामने मिलते हैं तो इस शिकारी से मुह ना मोड़े खासकर घबरा कर भागने की कोशिश न करें इस तरह आप शिकार की तरह दिखेंगे धीरे धीरे चलो यदि आप पकड़े गए हैं तो आखों और गल्पडों पर निशाना लगाएं ये जोन सबसे ज्यादा समवेधनशील है जी हाँ, हैरानी की बात यह है कि कंगारू इंसान के लिए खत्रा पैदा कर सकता है हाला कि ये तभी होगा जब आप उसके क्षेतर में प्रवेश करेंगे और जानवर को खत्रा महसूस होगा किसी विवाद से बचने के लिए निमनलिखित कार्य करें खांसी, आपकी खांसी छोटी और शान्त होनी चाहिए कंगारू इसे एक बीमारी का संकेत मानेगा और संभवता आप पर हमला नहीं करेगा धीरे धीरे पीछे हटे, इस तरह आप पर हमला नहीं किया जाएगा आप छोटे दिखेंगे, इसलिए कम खतरनाक हों, दूर मत हटो और भागो ये केवल जानवर को उकसाएगा याद रखें कि कंगारू उत्तम छलांग लगाने वाले होते हैं ये कुछ ही क्षडों में आपको पकड़ लेगा यदि आपका सामना शेर से हुआ है, तो आँखों का संपर्क बनाए रखें अपनी पीठ मत मोडो और अपनी आँखें दूसरी ओर मत हटा इससे शिकारी को हमला करने का समय मिल जाएगा अधिक विशाल दिखने का प्रयास करें ऐसा प्रभाव पैदा करने के लिए अपनी बाहों को उपर उठाएं और जैक करें यदि आप बड़े और खतरनाक दिखते हैं तो जानवर मुठभेर से बचने की कोशिश करेगा सिंग से काफी उची और आत्मश्वास भरी आवाज में बात करें आवाजे निकाले और इशारे करें ऐसा व्यवहार किसी पीरित के लिए सामान्य नहीं है इस तरह आप शिकारी को चकित कर देंगे इसलिए वो आपको एक चिर्चिरी उपस्थिती के रूप में समझेगा जिससे दूर रहना ही बहतर है हाथी चतोर और काफी मिलंसार जानवर होते हैं लिकिन वे लोगों पर हमला करने के लिए जाने जाते हैं मादा हाथी माताओं के बारे में यह विशेश रूप से सच है यदि वे निर्णय लेती हैं कि आप उनके बच्चों के लिए खतरनाक हैं यदि आपका सामना किसी हाथी से हो तो उनकी शारीरिक भाशा पर ध्यान दे यदि उनकी सूंड मुड़ी हुई है और कान पीछे की ओर खीचे हुए हैं तो इसका मतलब है कि वे आपको कुचलने वाले हैं यदि जानवर पास आ जाए तो भागे नहीं अपने और हाथी के बीच बाधा बनने के लिए कुछ खोजने का प्रयास करें ये पत्थर या पेड हो सकता है गैंडे की दृष्टी खराब होती है इसलिए उन्हें डराना और हमला करने के लिए उकसाना आसान है इन जानवरों की गती 37 मील प्रती घंटे तक पहुँच सकती है यही कारण है कि उनसे आगे निकलना वास्तव में कठिन है कठिन है लेकिन असंभव नहीं गैंडे से बचने का एक मात्र तरीका एक पेड के पीछे चिपना है ये जानवर के लिए एक बड़ी बाधा है इसके अलावा ये जाडियों या उची घास के बीच आपका पीछा नहीं करेगा नमबर एट हिपोज ये जानवर तो प्यारे लगते हैं लेकिन ये तस्वीर बहुत भ्रामक है वे बहुत खतरनाक हो सकते है अपने वजन के बावजूद दरियाई घोड़ा 18.5 मील प्रती घंटे की रफ्तार से दोड़ सकता है उनका चरित्र भी उत्तम नहीं है उन्हें गुस्सा दिलाना आसान है यदि मौसं गर्म है तो जाड़ियों में प्रवेश ना करने का प्रयास करें सूखे के दोरान पानी का स्तर कम हो जाता है इसलिए दरियाई घोड़े उची घास में छिप जाते है जानवरों को आपको अकेला छोड़ने के लिए किसी पेड, चटान या खड़ी पहाड़ी पर चढ़ें जब तक वो चलाना जाए तब तक वहीं रुको व्यापक राय के बावजूद बैल आंदोलन पर प्रतिक्रिया करते हैं लाल या किसी अन्य रंग पर नहीं इसलिए यदि कोई बैल आपकी ओर दोड रहा है तो सीधे और स्थिर रहें अपनी टोपी, टी-शर्ट या अन्य कपड़े जो आपके पास हो उन्हें चारे के रूप में उप्योग करें जब जानवर बहुत करीब आज आए तो उस चीज को जितना हो सके अपने से दूर फेक दे बैल दिशा बदल देगा और इस स्वस्तू का अनुसरण करेगा जेली फिश के जलने से लंबे समय तक चलने वाला कश्ट डायक दर्द होता है कुछ लोगों का मानना है कि क्षति ग्रस्ट सता पर पेशाप करने से दर्द से राहत मिल सकती है लेकिन ये सिर्फ एक शहरी किवदंती है जलने के तुरंत बाद इस जगह को नमक के पानी से धोले शुद पानी से स्थिती और खराब होगी उसके बाद चिम्टी या छडी की मदद से जेले फिश के बचे हुए हिस्सों को हटा दे यदि आपके पास एंटी हिस्टामाइन मरहम है तो इसे जले हुए स्थान पर लगाए इन जानवरों के जबड़े ग्रह पर सबसे मजबूत होते हैं इस मामले में मुक्त होना आसान काम नहीं होगा यदि तुम्हें पकड़ लिया गया है तो आखों पर प्रहार करो इन जानवरों की आखें और गला उनके सबसे संबेदनशील क्षेत्र है जानवर को आपको जाने देने के लिए उन पर निशाना सादे यदि आप देखते हैं कि शिकारी जमीन पर आपकी ओर रेंग रहा है तो जितना संभव हो उतना शोर करें जिग जैग में दोड़ें ठीक यही स्थिती है जब दोड़ना और चिलाना ही सबसे अच्छा समाधान है अगर आपको तैरते समय मगर मच दिख जाए तो छीटा कशी ना करें चिलाओ मत यह अवान्चित ध्यान आकाशित करेगा जितना हो सके शांत रहने की कोशिश करें और तैर कर दूर चले जाएं अधिकांच सांप लगभग सरीसरिपों के समान आकार के होते हैं ना तो खतरनाक और ना ही जहरी इस सरीसरिप को पकड़ने की कोशिश में लोग 80 प्रतिशत काट लेते हैं यदि आप देखते हैं कि कोई सांप आपका पीछा कर रहा है तो अपने पैर पटकी कमपन से सांप भ्रमित हो जाएगा और वो आपको भ्रमित कर देगा लेकिन अगर आप गलत समय पर गलत जगह पर पहुंच जाते हैं तब भी ऐसा हो सकता है व्यवहार संबंधी कई नियमों को जानना आवश्यक है अगर तुम भागोगे तो शिकार की तरह दिखोगे एक जंगली जानवर आपका पीछा करेगा कम से कम अपनी सहच प्रवृती के कारण और अगर आपको लगता है कि आप भालू से आगे निकल सकते हैं तो इसे भूल जाई वे 30 मील प्रती घंटे की गती विक्सित कर सकते हैं जमीन पर गिरो और एक गेंद की तरह मुड जाओ अपनी गर्दन को ढखने के लिए अपने हाथों का प्रयोग करें मरने का नाटक करो इस तरह आपको अब खत्रा नहीं माना जाएगा भालू आपको थोड़ी देर के लिए इधर उधर उचाल सकता है घबडाय नहीं थोड़ी देर और खेले भले ही यह आपको अकेला छोड़ दे क्योंकि ये स्मार्ट जानवर अक्सर आसपास रहते हैं और अपने शिकार पर नजर रखते हैं गोरिल्ला को जंगल का राजा यूँ ही नहीं कहा जाता वे ऐसे नेता हैं जो अपने परिवार और जमीन की रक्षा करते हैं यदि आप आग्याकारी व्यवहार करते हैं तो वे आप पर हमला नहीं करते हैं जानवर नीचे बैठते हैं ताकि वे कम बड़े दिखें और गोरिल्ला से उपर ना उठें फुसफुसाने की कोशिश करें और सीधे आखों के संपर्क से बचें गोरिल्ला गर्विक जानवर हैं एक नियम की रूप में वे कमजोर और असहाए लोगों पर हमला नहीं करेंगे मधुमक्या अपने छत्ते की रक्षा करेंगी यदि आप बस चल रहे हों तो भी वे काट सकते हैं मधुमक्यों का ध्यान आकरशित करते हैं इसलिए यदि आपने काली टी-शिर्ट पहनी है तो आपको इन कीरो द्वारा काटे जाने की संभावना बहुत अधिक है यदि मधुमक्यों का छत्ता या उनमें से कुछ मधुमक्या आपका पीछा कर रही है तो किसी अंधेरी जगह पर छुप जाएं उचित रोशनी की कमी से कीरे आपके रास्ते से भटक जाएंगे हम आशा करते हैं कि आपको कभी भी हमारे गैंडे से बचना नहीं पड़ेगा मगर मच से दूर नहीं जाना पड़ेगा या भूखे शेर से नहीं मिलना पड़ेगा हाला कि अब आप जंगल में अपनी सुरक्षा कर सकेंगे देखने के लिए धन्यवाद यादी आपने इस वीडियो का आनंद लिया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए